सावन 2024 में महादेव को सपने में देखने से किया होता है। ये कहानी है एक छोटे से गांव की, जहां एक युवक नामकेर रहता था। वह बहुत ही ईमानदार और प्रामाणिक था, लेकिन उसकी आदत थी कि वह हर रात शिवजी को अपने सपनों में देखता था। उसे यह विश्वास था कि उनके सपने में भगवान शिव स्वयं उससे बात करते हैं और उसके मार्गदर्शन करते हैं। एक दिन सावन का महीना आने पर नामकेर ने निश्चिंत होकर भगवान शिव का व्रत रखा। रोजाना वह शिवजी का पूजा अर्चना करता और रात को उनके सपने में भेंट करता। इस प्रकार कुछ दिन बीत गए, लेकिन एक दिन उसने सपने में एक अज्ञात आदमी को देखा जो उससे बात कर रहा था। अज्ञात आदमी ने नामकेर से कहा, तुम्हें लगता है कि भगवान शिव तुम्हें सपने में आकर मार्गदर्शन करते हैं। वास्तव में तो वे तुम्हारे विश्वास को देखकर खुश होते हैं, पर वे सपने में नहीं आते। तुम्हारी ईमानदारी और निष्ठा उन्हें प्रसन्न करती है। नामकेर बहुत हैरान हो गया। वह समझने लगा कि उसने कई सालों तक क्योंकि समझने की कोशिश की, भगवान शिव को अपने सपनों में देखा है, पर अब उसके मन में एक नया दृष्टिकोण उत्पन्न हो गया। उसने उस अज्ञात आदमी से पूछा, तुम्हें कैसे पता कि भगवान शिव सपने में नहीं आते? आदमी ने उत्तर दिया, मैं भी एक समय तुम जैसा ही था। मुझे भी लगता था कि उन्होंने मुझे सपने में आकर बात की है, पर फिर मैंने समझा कि उनका संदेश हमारे अंदर होता है, हमारी आत्मा में। नामकेर ने विचार किया और समझा कि भगवान का संदेश हमारे अंदर या शांति, सच्चाई और निष्कलंकता में है। वह अब सपने में नहीं देखने के लिए भगवान की खोज में अपनी आत्मा को पाकर चला गया। उसकी निष्ठा, भक्ति और ईमानदारी ने उसे वास्तविक धर्म का मार्ग दिखाया। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि भगवान की खोज बाहरी दृष्टिकोण से नहीं, बल्कि अपनी आत्मा की शुद्धि और निष्कलंकता में होती है। जब हम अपने कर्तव्यों को ईमानदारी से निभाते हैं।